सत्तनाम वाहिगरू सह्वजी वड़हस महलाती जाकर पहला एकोंकार सत्तगुर्परसाद मन मेले सावकेश मेला तन तो तै मन हच्छा ना होए ए जगत परम पलाया विरलाबू जैकोए मन मेले सावकेश मेला तन तो तै मन हच्छा ना होए एहे जगत परम पलाया विरलाबू जैकोए जब मन मेरे तू एको नाम सत्तगुर्दियामो को एहे निदान रहाओ सिद्धा के आसन जे सिखें इंदरी वस कर कमाए मन की मेल न उत्रै हो में मेल न जाए इस मन को होर संजम को ना ही विर सत्तगुर्द की सरनाए सत्तगुर्द मिले ऐ उल्टी पही कहना कि शुना जाए पढ़त नानक सत्तगुर्द को मिल दो मरें गुर्द के सब्द फिर जीवे कोई ममता की मल उत्रै एमन हच्छा होई पढ़त नानक सत्तगुर्द को मिल दो मरें गुर्के सब्द फिर जीवे कोई ममता की मल उत्रै एमन हच्छा होई वाहि गुर्द का खालसा वाहि गुर्द की फते एहान आज़ देप्वितर हो करनामे जो स्री दरवार साम अमर सार तो आयहन परमातमा एक है जिसने नाल मिला आप सत्गुरु दी बक्षिस दे नाल होंदा है गुरु साव जी फरमान करने है मेरे मान तू विकारा तो बचन लई सिर्फ और मातमा दा नाम जप्या कर ए नाम खजानना मेनू गुरु ने बक्षिया है ठेहराओ हे पाई जे मनुख दा मान विकाराँ दी मैल नाल परेया रहे ता उतना चेर मनुख जो कुछ करदा है सब कुछ विकार ही करदा है स्रीर नो तीर्था आदक दे इशनान करा नाल मन पवित्र नहीं हो सकदा पर ए संसार तीर्था इशनान तो मन दी पवित्र ता मिल जान दे पुले खे विच पैके कुराहे तुर्या जा रहा है कोई विरला मनुख इस सचाई नो समझदा है जे मनुख करामाती जोगियां वाले आसन करने सिख ले जे काम वाशनान जितके आसनान दे अवे आस्दी कमाई करन लग पए ता भी मन दी मैल नहीं लें दी मन विचोह में दी मैल नहीं जान दी हे पाई गुरू दी शर्ण पेंट तो बिना होर कोई जतन इस मन नो प्रवित्तर नहीं कर सकना जे गुरू मिल पे ता मान दी मिरती संसार वलनों उल्ट जान दी है ते मान दी ऐसी उची दशा बन जान दी है जो बियान नहीं किती जा सकती गुरू अल्ग साब दे रूपिच गुरू अमरदाश जी साब दस्ते हन जेडा मनुख गुरू नो मिल के बिकारां वलनों आशो हो जान दा है ते फिर गुरू दे शब्द विच जुड के आत्म के जीवन हासल कर लेंदा है उस्ते अंदरो माया दी ममता दी मैल ले जान द गुरू अमरदाश जी जी साब दा है वाहिवू जी का खालता, वाहिवू जी की फत्य दिए तोटे जो कम नम आप रंप स्री दरवार साव अमरदाश अटर्ड भूज अबर्दाश जी अंडर दे एंड़ है रटहांस थिर विचल मैल फिर्स विच एंड़ गूद the body, the mind is not cleansed. This world is deluded by doubt. Hardly anyone understands this. Oh my mind, chant the one name, the true guru has given me this trier. पूज ग्रफ together. Even if one learns the yogic postures of the siddhas and holds his sexual energy in check, still the filth of the mind is not removed, and the filth of egotism is not eliminated. this mind is not controlled by any other discipline except the sanctuary of the true Guru meeting the true Guru one is transformed beyond description praise Nanak one who dies upon meeting the true Guru shall be rejuvenated through the word of the Guru's Shabbat the filth of attachment and possessiveness shall depart and the mind shall become pure Vahigur Ji Ka Khalsa Vahigur Ji Ki Fateh I thank those who are sponsoring this episode in which Sardar Harbinder Singh USA especially thank to him God bless him all the happiness thank you Vahigur Ji Ka Khalsa Vahigur Ji Ki Fateh